हरिओम, ओम गणेश। एक बार पुनः कर्मकांड बाय आनंद पाठक में आप सभी का मैं स्वागत करता हूं। एकादशी से संबंधित ऑलरेडी मैंने दो वीडियो बनाए हैं, कब है पारण समय आदि आदि उसका महत्व। लेकिन यह प्रबोधिनी एकादशी करने से, अर्थात यह महा एकादशी करने से उसके विषय में जो ब्रह्मा जी का कथन है उसका महत्व क्या क्या है, आज मैं आपको वह संक्षिप्त में श्रवण करवाऊंगा, सीधे पॉइंट टू पॉइंट। अगर आपको यह विषय वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। तो भगवान इस विषय में क्या कहते हैं, जब नारद जी ने प्रश्न किया था तब ब्रह्मा जी का कथन है कि एक समय भोजन करने वाला उपवास, नक्त व्रत करने वाला उपवास और साप्ताहिक उपवास करने से जो फल प्राप्त होता है वह केवल देव उठनी अर्थात प्रबोधिनी एकादशी व्रत करने से ही प्राप्त हो जाता है। हे महामुनि, हजारों पूर्व जन्मों के कारण जो कोई मनुष्य वर्तमान में दुखी हो रहा है तो यह शास्त्रोक्त तरीके से जो कोई प्रबोधिनी एकादशी करता है वह हजारों जन्म के संचित कर्मों को भस्मीभूत कर देगा अगर वह प्रबोधिनी एकादशी करेगा तो। जैसे अग्नि के अंदर रुई का ढेर डालो और वो तत्क्षण समाप्त हो जाती है, जल जाती है, वैसे ही प्रबोधिनी एकादशी करने से वह मनुष्य के पूर्व जन्मकृत सारे पाप भस्मीभूत हो जाते हैं। जो कोई भी मनुष्य यह प्रबोधिनी एकादशी करता है तो मेरू के समान भी उसके कोई पाप होंगे जो अनजाने में हुए हैं वह सभी समाप्त हो जाते हैं। कोई भी मनुष्य यह प्रबोधिनी एकादशी करता है और न केवल करता है, केवल वह मन में संकल्प भी करेगा कि मैं यह व्रत करने वाला हूँ या करने वाली हूँ, तो उसी समय पर उसके सैकड़ों पूर्व जन्म के किए हुए पाप नष्ट हो जाते हैं। और खास करके जब वह व्रत करता है पूर्ण रूप से तब अवश्य ही उसके पापों का विनाश हो जाता है। फिर कहा है कि जो कोई भी मनुष्य इस प्रबोधिनी एकादशी में रात्रि काल को जगराता जागरण करके भगवान श्री हरि का स्मरण करता है तो वह दस हजार अपने कुलों को शीघ्र ही नरक यातना से मुक्त करवाता है। अर्थात जो कोई मनुष्य जगराता करता है, जागरण करता है प्रबोधिनी एकादशी में, उसका इतना बड़ा महान फल भगवान जो कहते हैं। उसी प्रकार से कहा कि जो कोई भी मनुष्य रात्रि काल में जागरण करके विष्णु सहस्त्र का पाठ करता है तो वह मुक्त होकर अंत काल में भगवान के धाम में, वैकुंठ में निवास करेगा। लेकिन कैसे? तो यहाँ लिखा है कि अपने पितरों को वह भगवान के साथ ले जाएगा और खुशी से, आनंद से, उल्लास से भगवान के सन्मुख रहेगा, अगर कोई रात्रि में जागरण करके विष्णु सहस्त्र का पाठ करेगा। जो कोई भी मनुष्य रात्रि काल में प्रबोधिनी एकादशी के रात्रि काल में जागरण करता करके भगवान हरि का संकीर्तन करता है तो वह ब्रह्म हत्या आदि घोर पापों से भी मुक्त हो जाता है। जो कोई भी मनुष्य रात्रि काल में प्रबोधिनी एकादशी का व्रत करके जगराता करता है, ओम नमो नारायणाय अष्टाक्षर मंत्र का जाप करता है, तो वह अश्वमेघ आदि यज्ञों का जो फल होता है वह प्राप्त कर लेता है। जो कोई भी मनुष्य एकादशी प्रबोधिनी की जगराता करता है तो वह अनजाने में ही अपने पापों से मुक्त हो जाता है और सभी तीर्थों में स्नान करने से जो फल प्राप्त होता है वह करता है प्राप्त। जो कोई भी मनुष्य प्रबोधिनी एकादशी को रात्रि के समय जगराता करता है व्रत करते करके, तो उसको गौदान, सुवर्णदान और भूमिदान अर्थात यह सारे दान करने जितना फल प्राप्त होता है। जो कोई भी मनुष्य दरिद्रता से जूझ रहा है और प्रबोधिनी एकादशी का व्रत करके रात्रि काल में जगराता करेगा तो वह दरिद्रता से भी मुक्त हो जाता है। जो कोई भी मनुष्य यह प्रबोधिनी एकादशी का व्रत करता है और जागरण करता है तो वह सुकृति अर्थात पृथ्वी पर का सबसे महान शुभ कृत्य कहा जाता है, इसे सुकृत्य कहा जाता है। जो कोई भी मनुष्य रात्रि काल में जागरण करता है, भगवान का स्मरण करता है प्रबोधिनी एकादशी की रात्रि को, तो भगवान चक्रपाणि अर्थात भगवान श्री हरि विष्णु की उसको पूर्ण कृपा प्राप्त होती है। जो कोई भी मनुष्य प्रबोधिनी एकादशी की रात्रि को जागरण करता है और दिन में व्रत करता है तो काया से, मन से, वाचा से उसके द्वारा जो भी पाप हुए हैं वह नष्ट हो जाते हैं। कोई भी मनुष्य प्रबोधिनी एकादशी का व्रत करके रात्रि में जगराता करता है तो उसको जनार्दन विष्णु तीर्थों में स्नान, तीर्थों में दान, तीर्थों में जप, तीर्थों में यज्ञ करने जितना फल प्रदान करते हैं। जो कोई भी मनुष्य यह एकादशी का व्रत करता है और रात्रि में जगराता करता है तो उसको पूरे वर्ष के जितने भी व्रत, जप, तप आदि करने से जो फल प्राप्त होगा वह भगवान प्रदान करते हैं। जो कोई भी मनुष्य यह व्रत करता है तो उसको चांद्रायण व्रत करने से जो फल प्राप्त होता है वह फल उसको प्राप्त होता है। जो कोई भी मनुष्य यह व्रत करके रात्रि काल में भगवान श्री हरि का संकीर्तन करते हैं, गजेंद्र मोक्ष का पाठ करते हैं, विष्णु सहस्त्र का पाठ करते हैं, भगवान के अष्टाक्षर द्वादशाक्षर मंत्र का जाप करते हैं रात्रि काल में, तो उसको सभी प्रकार के पुण्य फल प्राप्त होता है। जैसे लिखा है शत शत गौदानम, अर्थात सौ सौ गायों का दान करने जितना फल प्राप्त होता है, और उसी प्रकार से उसको पृथ्वी पर के सभी दान करने से जो फल प्राप्त होता है वह दान फल प्राप्त होता है अगर कोई प्रबोधिनी एकादशी करके रात्रि में जगराता करेगा। और इसके अलावा तो बहुत सारी चीजें लिखी है।
कि जो कोई भी मनुष्य प्रबोधिनी एकादशी में भगवान श्री हरि विष्णु के ऊपर अगरू और केसर से और पीले चंदन से टीका लगाएगा और भगवान के सामने उनका नाम स्मरण करेगा तो उसे भगवान हरि की पूर्ण कृपा प्राप्त होती है और होगी। इतना अद्भुत महात्म्य है इस प्रबोधिनी एकादशी व्रत करने का और प्रबोधिनी एकादशी में खास करके मूल रूप से जगराता अर्थात जागरण करने का। तो अवश्य अगर आप यह व्रत करते हो तो प्रॉपर तरीके से कीजिए, जगराता जितना हो सकता है उतना करने का प्रयत्न कीजिए। और जगराता जागरण करते समय विष्णु सहस्त्र है, भगवत गीता जी का पाठ है, अष्टाक्षर मंत्र है, धुन है, कीर्तन है, ये भी भगवान के सामने बैठकर करने चाहिए, तब जाके यह पुण्य तब जाके यह पुण्य फल हमें प्राप्त हो सकते हैं। इसके अलावा तो बहुत कुछ लिखा है इस जगराता के समय में, विषय में और प्रबोधिनी एकादशी के विषय में। आपसे जितना हो पाए देश काल अनुसार उतना तो अवश्य करना ही चाहिए। बाकी तो सारी जो जानकारी है मैंने पिछले दो वीडियो में आपको प्रदान कर दी है। आप सभी को प्रबोधिनी एकादशी की मेरी ओर से बहुत सारी शुभकामनाएं और अवश्य यह महाव्रत करने का प्रयत्न कीजिएगा। ओम गणेश, हर हर महादेव, जय सियाराम, जय भारत।